दोस्तों, मैंने ये missi roti बनाई है जो कि तवे पे बनी है, बट खाने में और देखने में बिल्कुल जो है तंदूर की तरह है। पीछे से बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छी तरीके से सिकी है और काफ़ी क्रिस्पी है। और इस तरीके की रोटी आप जो है आसानी से घर पर बना सकते हैं। मैंने इसे जो है थोड़ा पतला रखा है ताकि ये तवे पर अच्छी तरीके से जो है वो सिक जाए और बहुत ही स्मोकी फ्लेवर है इसका। तो देर ना करते हुए चलिए किचन में बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe बटन पर क्लिक करके चैनल को Subscribe कर लें। साथ ही पास में बने घंटे पर भी दबा दें और उसके बाद में ऑल पर क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। missi roti बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बोल ले लिया, उसमें मैं दो कप जो है वो बेसन डाल रहा हूँ, मतलब चने का आटा यहाँ पर मैंने जो है वो डाल दिया है और इसमें एक कप मैं यहाँ पर गेहूँ का आटा डाल रहा हूँ। आप कभी भी जो है वो सिर्फ जो है वो बेसन से मत बनाइए, अदरवाइज़ जो है आप इसे कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। और missi roti में जो है वो गेहूं का आटा भी मिलता है। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर एक जो है वो मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज और दो से तीन हरी मिर्च जो है वो डाल दी ने, फाइन चॉप्ड कर लिया है। थोड़ी सी मैं यहाँ पर जो है वो ग्रेट की हुई अदरक डाल रहा हूँ। अदरक को जो है मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया था। साथ ही मैंने यहाँ पर ढेर सारा जो है फ्रेश हरा धनिया डाला है। हरे धनिया से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और दोस्तों एक चम्मच मैं यहाँ पर धनिया के बीज डाल रहा हूँ, उन्हें मैंने जो है वो क्रश कर लिया है, मतलब दो टुकड़े कर लिए और वो भी यहाँ पर मैंने ये ऐड कर दिए हैं। इसके बाद में हम लोग एक चम्मच जो है वो यहाँ पर जीरा डालेंगे, नॉर्मल जीरा ही है। और थोड़ी सी जो है मैं यहाँ पर जो है वो कसूरी मेथी डाल रहा हूँ। इसके बाद में दोस्तों हम लोग यहाँ पर जो है वो नमक ऐड करेंगे। मैं इतने में जो है वो एक चम्मच के आसपास जो है वो नमक ऐड कर देता हूँ। missi roti के लिए आपको जो है वो बहुत ज़्यादा नमक डालने की कोई ज़रूरत। इसके बाद में दोस्तों मैं वन बाई फोर टी स्पून यहाँ पर हींग डाल रहा हूँ। हींग से भी बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। अब इन सारी चीज़ों को आपको जो है वो हाथ से अच्छी तरीके से मिक्स करना है। यहाँ पर चम्मच से नहीं करना है क्योंकि चम्मच से जो है वो बढ़िया से मिक्स नहीं हो पाएगी, तो आप हाथ से जो है इसे अच्छी तरीके से जो है वो मिक्स कर दीजिए। एक चम्मच हम लोग यहाँ पर हल्दी पाउडर यूज़ करेंगे क्योंकि हल्दी पाउडर से जो रोटी का कलर है ना बहुत ही बढ़िया आता है और देखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। तो इस तरीके से सारी चीज़ों को पहले हाथ से ही जो है वो अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। और इसके बाद में दोस्तों हम लोग यहाँ पर पानी ऐड करेंगे। पानी क्या करना है, आपको एक बार में नहीं डालना है, पानी हम लोग जो है वो थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। और जो इसका आटा है आप थोड़ा सा टाइट ही लगाइए, वो अपने आप ही थोड़ा सा जो है वो सॉफ्ट हो जाएगा। अगर आप पहले से ही थोड़ा गीला लगाएंगे फिर आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। और missi roti जो बनती है वो थोड़ा सा सॉफ्ट आटे से ही बढ़िया बनती है। और इसके बाद में क्या करना है कि आपको लग रहा होगा कि यहाँ पर ये चिपक रहा है, तो कोई बात नहीं, एक्चुअली इसमें बेसन है तो इसलिए हल्का सा चिपकेगा ही शुरू में, बट आप अच्छी तरीके से यहाँ पर गूँथेंगे तो ये बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पर जो है हम लोग ऑयल अप्लाई कर देंगे तो इससे बढ़िया से ये नरम हो जाएगा थोड़ा सा और इसमें चिपकेगा भी नहीं। तो इस तरीके से आप जो है वो लगभग पाँच मिनट अच्छी तरीके से जो है इसे गूँथ लीजिए, इतने में ही बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयार हो जाएगा। अब इसके बाद में दोस्तों हम लोग थोड़ा सा यहाँ पर सूखा आटा लगा देते हैं। आटे से क्या होगा कि ये चिपकेगा भी नहीं और थोड़ा सा जो इसमें नमी है ना वो भी इसकी कंट्रोल हो जाएगी। इसके बाद में हम लोग यहाँ पर जो है वो इसे एक कपड़े से जो है वो ढक के रख देंगे लगभग बीस मिनट के लिए। पंद्रह से बीस मिनट के बाद में हम लोग निकाल के देखेंगे, बहुत ही बढ़िया तरीके से जो है ये दोस्तों तैयार हो गया है।
और इसे अब हम लोग एक बार जो है वो फिर अच्छी तरीके से यहाँ पर मसल लेते हैं। और हमारा आटा बिल्कुल तैयार है रोटी बनने के लिए। तो हम लोग क्या करेंगे कि इस तरीके से जो है वो थोड़ा सा तेल और लगाएंगे, क्योंकि एक्चुअली बेसन होता है ना तो वो हल्का सा चिपकेगा ज़रूर। तो आपको बस कुछ नहीं करना है, आप सूखा आटा लगा लीजिए या फिर जो है थोड़ा सा तेल लगा लीजिए और इस तरीके से आप जो है इसे कंट्रोल कर सकते हैं। और इसके बाद में हम लोग जो है वो हाथ से इसे अच्छी तरीके से जो है वो रोल कर लेंगे इस तरीके से और इसके पेड़े काट लेंगे, मतलब लोइयाँ काट लेनी है। इतने आटे से लगभग जो है वो आपके आठ रोटियाँ आराम से बन जाएंगी। और अगर आप जो है वो छोटी-छोटी बनाएंगे तो लगभग दस बन जाएंगी। तो इस तरीके से हाथ से जो है वो अच्छी तरीके से आपको रोल कर लेना है। और रोल करने के बाद हम लोग चाकू से इसके जो है वो पेड़े काट लेंगे। आपको जितनी बड़ी रोटी रखनी है आप उस साइज़ के जो है यहाँ पर पेड़े काट लीजिए। मैंने लगभग यहाँ पर जो है इस तरीके से पेड़े काटे हैं कि आठ रोटियाँ इसमें आराम से बन जाएँ। एक्चुअली हम लोग ज़्यादा मोटी रोटी यहाँ पर नहीं बनाएंगे, ज़्यादा मोटी आप बना देंगे तो फिर जो है वो तवे पे अच्छे से सिक नहीं पाएंगी, क्योंकि जो तंदूर होता है उसका टेम्परेचर काफ़ी हाई होता है, तो वहाँ पे जो है वो मोटी रोटी भी अच्छी से सिक जाती है। तवे पे जो है ज़्यादा मोटी रोटी अच्छे से नहीं सिक पाएगी। तो हम लोग जो है इस तरीके से पेड़ा बना लेंगे और पेड़ा बनाने के बाद में हम जो है थोड़ा सा यहाँ पर तेल लगा के और इसे जो है वो बढ़िया से रोल कर लेंगे। रोल करते समय आपको ध्यान रखना है कि आपको कभी भी जो है बहुत ज़्यादा बीच में प्रेशर नहीं डालना है, अदरवाइज़ क्या होगा कि जो है वो बीच से पतली हो जाएगी और किनारे पे मोटी रह जाएगी। तो देखिए मैं किस तरीके से रोल कर रहा हूँ, मैं किनारे किनारे जो है रोल कर रहा हूँ। जब आप किनारे किनारे रोल करेंगे तो बीच में तो अपने आप ही जो है वो अच्छे से रोल हो जाएगी और इस तरीके से जो है वो बराबर हम लोग चारों तरफ से अच्छे तरीके से बेल लेंगे। और इसके बाद में हम लोग जो है इसके ऊपर कुछ और लगाएंगे, जैसे कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर थोड़ा सा लहसुन डालेंगे। लहसुन को मैंने जो है वो ग्रेट कर लिया, इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है। आप एक बार ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगी इस तरीके से। थोड़ी सी मैं यहाँ पर जो है वो ब्लैक सीड मतलब कलौंजी डाल देता हूँ। और कलौंजी डालने के बाद में दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ धनिया डाल देते हैं और इसे एक बार हम लोग अच्छी तरीके से हल्के हाथ से जो है रोल कर देंगे ताकि धनिया, लहसुन और कलौंजी जो है वो इसमें अच्छी तरीके से चिपक जाए। इसके बाद में दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि इसके जो पीछे वाली साइड है ना, इस पर हम लोग पानी अप्लाई करेंगे। मतलब पानी जो है मैंने कटोरी में ले लिया था और उसमें मैंने एक चम्मच नमक डाल दिया था, उसे अच्छी तरीके से घोल लिया, नमक वाला पानी हम लोग अप्लाई करेंगे। इससे जो है वो ये तवे पे बहुत ही बढ़िया तरीके से चिपक जाएगा और बिल्कुल भी छूटेगा नहीं। तो इस तरीके से आप पानी जो है वो बहुत ही अच्छी तरीके से लगा लीजिए, कम नहीं लगाना है, बढ़िया से लगाना है। और इसके बाद हम लोग सीधे तवे पे डाल देंगे। तवा हमारा गर्म है और मीडियम फ्लेम पे आपको जो है इसे दो मिनट जो है वो कुक करना है। दो मिनट में बढ़िया से जब कुक हो जाएगी तो आप इस तरीके से जो है इसे गैस पर सेंक लीजिए। यहाँ पर आप जल्दबाजी मत करिए कि गैस के बिल्कुल पास आप फ्लेम के ले गए तो ये बढ़िया से जल्दी सिक जाएगी, नहीं, थोड़ी सी दूरी बनाइए तो इसे जो है आराम से आप सेकिए। दो मिनट में ही बढ़िया से इस तरीके से दोस्तों ये सिक जाएगी और इस तरीके से आप इसे आराम से बना लीजिए।
देखिए पीछे से भी बहुत ही बढ़िया तरीके से रोटी जो है वो सिकी है, बहुत ही क्रिस्पी है पीछे से, ऊपर से काफ़ी सॉफ्ट है। मैं आपको एक दूसरी बना के दिखाता हूँ। यहाँ पर मैंने जो है वो लोई ले लिया और थोड़ा सा आटा मैं डाल रहा हूँ क्योंकि ये लोई हल्की सी चिपक रही है। और इसके बाद में जो है हम लोग इसे बेलते हैं। और इस तरीके से आप थोड़ा सा पहले हाथ से ही जो है वो फैला लीजिए और उसके बाद में जो है इस तरीके से हम लोग इसे बेल लेंगे। और इस तरीके से रोटी बनाना दोस्तों बहुत ही आसान है, बस आपको आटा लगाना में जो भी थोड़ी बहुत दिक्कत हो, वरना फिर आपकी रोटियाँ जो है वो फटाफट बन जाएंगी। और आप एक दो बार बनाएंगे तो बहुत जल्दी जो है वो ढेर सारी रोटियाँ बना लेंगे। इस तरीके से मैंने जो है वो रोल कर दिया है और एक खाने में भी बहुत ही बढ़िया लगता है। ये जैसे ही आपको रेस्टोरेंट वगैरह में आप ऑर्डर करते हैं ना, missi roti सेम वैसी ही है, खाने में भी और देखने में भी। और थोड़ा सा हम लोग दोस्तों यहाँ पर जो है वो लहसुन डालेंगे ग्रेट किया हुआ, थोड़ी सी कलौंजी और थोड़ा सा हम लोग जो है फ्रेश हरा धनिया डाल के इसे हल्के हाथ से रोल करना है, बहुत ज़्यादा जो है वो नहीं दबाना है, हल्के हाथ से रोल करेंगे। और रोल करने के बाद में हम लोग यहाँ पर नमक वाला पानी लगा देंगे। पानी लगाने से ये तवे पे अच्छे से चिपक तो जाएगी ही, साथ ही क्या होगा कि रोटी का ये वाला साइड जो है ना वो काफ़ी क्रिस्पी भी रहता है। और इसके बाद में हम लोग दोस्तों इसे तवे पे डाल देंगे। आप यहाँ पर जो है हाथ से या फिर किसी कपड़े से इसे थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए तो ये बिल्कुल चिपक जाएगी। और इसके बाद में हम लोग जो है इसे आराम से सेक लेंगे। पीछे से दो मिनट हमने सेक लिया अच्छी तरीके से। जब आपको लगे कि सिक गई है, ऊपर से हल्के से बबल्स वगैरह आ गए हैं रोटी पर, तो इसके बाद में हम लोग इसे दो मिनट ऊपर से इस तरीके से सेक लेंगे और बहुत ही आसानी से सेक जाएगी। दोस्तों आप लोग यहाँ पर जो है वो मक्खन लगा दीजिए या फिर जो है वो घी लगा दीजिए और हमारी missi roti दोस्तों यहाँ पर तैयार है। और इस तरीके से हम सारी रोटियाँ बना लेंगे। अब मैं आपको एक missi roti यहाँ पर दोस्तों काट के दिखाता हूँ। पीछे से भी बहुत ही बढ़िया तरीके से सिकी है और आगे से भी बिल्कुल तंदूर जैसी लग रही है। अब इसके बाद में दोस्तों मैं जो है यहाँ पर घी अप्लाई करता हूँ, आपको काट के दिखाता हूँ। जिस तरीके से आप रेस्टोरेंट में ऑर्डर करते हैं ना, जब प्लेट में कट के आती है दो पीस में तो बहुत ही बढ़िया लगती है। सच मानिए बिल्कुल जो है रेस्टोरेंट जैसी है, खाने में भी और देखने में भी बहुत ही बढ़िया, बहुत ही स्वादिष्ट है। तो आप इस जो है रेसिपी को एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ में इसे ज़रूर Share करना।
अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को Like कर दीजिए और चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए। Subscribe के साथ में जो बेल आइकन होता है ना, उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और बस दोस्तों जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
Alright, alright, alright.